हेलो फिरेंस आज की इस वीडियो में हम लोग संभाहु तिरिभूज का छेतरफल ग्याद करना सीखेंगे इस वीडियो का आप लोग अन तक जरूर देखिएगा क्योंकि इस वीडियो को देखने के बाद आप लोग किसी भी परकार के संभाहु तिरिभूज का छेतरफल निकालना सीख जाएंगे तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं यहाँ एक कुस्चन है क्या है संभाहु तिरिभूज का छेतरफल ग्यात किजिए और यहाँ एक चीतर दिये हुए है ठीक तो पहले हम लोग जानेंगे कि संभाहु तिरिभूज होता क्या है तो संभाहु तिरिभूज का परिवास हम लोग बोल सकते हैं कि जिस तिरिभूज के तीनों भूजाओं की लंबाया बराबर हो उसे संभाहु तिरिभूज कहते है ठीक और संबाहुतिरी भूज में जो ये कौन बनता है प्रते कौन 60 डिगरी का होता है ठीक जैसे मान लिजिए ये एक संबाहुतिरी भूज है तो इस संबाहुतिरी भूज का जो यहां तीनो कौन बनेगा वो प्रते कौन 60 डिगरी का होगा तो चलिए अब इस question को हल करते हैं यहा क्या है एक तिर्भूज है जिसका भूजा 6 cm है संभाहु तिर्भूज होने के लिए अगर एक भूजा 6 cm है तो वो जो तीनो भूजा है वो 6 cm ही होना चाहिए तो यहाँ एक 6 cm है तो तीनो क्या है 6 cm है यानि ये एक संभाहु तिर्भूज है तो इसका 6 तरफल निकालने के लि तो चलिए पहले संभाहु तिरीभूज का छेतरफल बरावर क्या होता है संभाहु तिरीभूज का छेतरफल का फर्मूला क्या होता है अव इसी फर्मूला से हम लोग क्या करेंगे इस तिरीभूज ABC का छेतरफल ग्याद करेंगे तो इसको हल करने के लिए यहां लिखेंगे तिरिभूज A, B, C का छेतर फल बरावर तो तिरिभूज A, B, C यानि इस चीतर से क्या हो जाएगा तिरिभूज A, B, C का छेतर फल बरावर रूट तीन बटा चार है तो रूट तीन बटा चार लिखेंगे गुना है तो गुना देंगे ठीक उसके बाद क्या है भूजा square है तो भूजा क्या सेंटीमीटर है छे सेंटीमीटर है तो 6 का क्या हो जाएगा यहाँ square हो जाएगा ठीक अब क्या करेंगे इसी को solve करेंगे solve करने के बाद क्या हो जायगा root 3 बटा 4 है तो लिख देंगे गुणा है तो गुणा लिखेंगे अब 6 का है square 6 पर square है इसका मतलब क्या है कि 6 गुणा 6 है जब 6 गुणा 6 करेंगे चरए 6 36 हो जाएगा तो यहां 36 लिख देंगे ठीक अब देखेंगे कि कटने वाला है की नहीं तो यह जो 4 है इन 9 बार में कट जाएगा 4, 9, 36 होता है ठीक अब इसको आगे solve कड़ेंगे क्या हो जाएगा यहां से क्या मचा root 3, 9 root 3, 9 है इसका मतलब क्या है 9 root 3 आगिया ठीक तो संबाहु त्रिभूज का 6 त्रफल निकल कर कितना आगिया 9 root 3 इसका answer यह भी हो सकता है अगर दसमलो में दिया होगा तो उसको कैसे निकालेंगे आए आगे इसको सीखते है जैसे यहां क्या है 9 root 3 है तो 9 गुना root 3 का value हम लोग को याद राना चाहिए या निकालना आना चाहिए ठीक तो root 3 का value कितना होता है 1.7,3,2 ठीक root 3 का value कितना होता है 1.7,3,2 अब इसको आगे solve करेंगे क्या हो जाएगा 1.7,3,2 से 9 में गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा 9,2,18,8 हो जाएगा उसके बाद 9,23,27,1,28 के 8 हो जाएगा उसके बाद 9,7,3,2,65 के 5 हो जाएगा ठीक कितना बचा 6 बचा हासिल 9,1,9,8,15 हो जाएगा तो यहाँ 15 लिख देंगे ठीक अब देखेंगे कितने आंके बाद 10 लो है तो 1,2,3 1,2,3 3 अंके बाद यहाँ भी दसमलो हम लोग दे देंगे ठीक यहाँ क्या है 15 दसमलो 5,8,8 यह संबावतिरी भुज का 6 तरफल आ गया ठीक रूट में भी आ गया यह भी एंसर सही है और यहाँ दसमलो में आ गया यह भी एंसर सही है ठीक अब यहाँ ध्यान देंगे अब यहाँ चीतर में देखेंगे कि सवाल में जो भुजा दिये हुआ था यह सेंटीमीटर में है कि मीटर में है तो यहाँ भुजा में देखा जा रहा है कि यहाँ सेंटीमीटर में दिये हुआ ठीक और अगर मीटर में वही दिया रहता भूजा की लंबा या तो यहां मीटर स्क्वाइर हो जाता तो संभाव तिरी भूज का छेतरफर निकल कर क्या आ गया पंदरा दसमलों 588 सेंटी मीटर स्क्वाइर यही इसका एंसर हो गया तो चलिए आप लोग भी संभाव तिरी भूज का छेतरफर बिलकुल असानी से इसी तरह से निकाल सकते हैं आई होप कि इस वीडियो में आप लोग अच्छे से समझे होंगे अगर आप इस चनल पर नहीं है तो चनल को सब्सक्राइब करें अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी थी वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें